नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारे यूटूब चैनल सेविल इंजिनिरिंग नोलेज बैराम लखन यादों में आज आप इस वीडियो में देखेंगे फ्रिक्शन स्लेव वीथ क्रेस बेरियर कार इंफोर्स्मेंट प्लेसिंग कैसे किया गया है साइट पे प्लस प्लेट लगा है आरी पैनल के आउटर साइड में उसका क्या अरेजमेंट है सबका डिटेल आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा चली दोस्तों स्टार्ट करते हैं ड्रोइंग से दोस्तों ये डैमेंशनल डिटेल है क्रेस बेरियर एन फ्रिक्शन स्लेव का जिसमें आरी पैनल के फेस से दो मीटर है फ्रिक्शन स्लेव का लेंथ और आरी पैनल के आउटर फेस से इसका जो आउटर साइड में एक सो पच 500 mm का क्रेस बेरियर और क्रेस बेरियर का जो बॉटम फेस है 500 mm का है टॉप में 250 mm है यह डैमेंशनल डीटेल हो गया अब इसका जो रिन्फोर्स्मेंट डीटेल दिया हुआ है उसको मैं आपको दिखा रहा हूं इसमें जो क्रेस बेरियर है 16 mm का 200 center center spacing है यह जो रिंग दिख रहा है यह पूरा रिन्फोर्स्मेंट एक ही है ऐसे इस सेप में मैं आपको भी बीबियस में दिखाऊंगा इसका क्या cutting length आएगा और इसका total length क्या आ रहा है सब डीटेल मैं आटो केट से निकाला है आपको दिखा रहा हूं दूसरा इसका जो friction slab है एक ही reinforcement दिया हुआ है इसका जो सेप आएगा यहां से 150-200 ऐसे आएगा और इसका जो हंच portion है हंच से होते हुए यह 600 के length में रहेगा अब इसका मैं आपको बीबियस में दिखा रहा हूं सबसे पहले क्रेस बेरियर है 200 mm का L है 90 mm का इसका जो आउटर फेस का reinforcement है वह आयाएगा और इसमें 1340 mm इसका आउटर फेस का हाइट हो गया क्रेस बेरियर का 170 mm टॉप फेस में 700 mm का inclined portion उसके बाद 300 350 और 400 का है यह 16 mm का डाया 200 संटर संटर स्पेसिंग एक मीटर में 6 पीश लगेगा और इसका जो कटिंग लेंथ हाएगा सबको जूड करके और इसका बेंड मैनस करने के बाद 3486 mm हमने एक मीटर में निकाला है तो एक मीटर में इसका 4040 mm का कभर मैनस करके 920 mm होगा और इसका जो डिस्ट्पीशन लगेगा इसमें दोनों स्पेस में इनर और राटर मिला करके बारा नमबर तिसरा नमबर है फ्रिक्शन सलैब का मेन बार एक हीर इन्फोर्समेंट है जैसा के ड्रोइंग में दिया है 200 mm का एल 410 mm का टॉप फेस हंच तीन से पचास 1570 mm का बोटम 90 mm का यू और 1644 mm टॉप फेस अब ये 16 mm का है 200 संटर संटर स्पेसिंग 6 नमबर आएगा एक मीटर में प्रिक्शन सलैब का टॉप और बटम मिलाकर के 22 नमबर आ रहा है तो ये तो रिनफोर्समेंट सीडियूल हो गया अब इसको प्लेसिंग किया गया है तो इसको साइड पे उसको में आपको दिखा रहा हूँ है ये एक क्रेस्ट बेरियर का रिनफोर्समेंट से डियूल साइ यहां से बेंड हुआ और 1340 mm का यह नीचे तक गया है वहां से 200 mm का यह जो यू बार है उपर के तरफ आया है फ्रिक्षन सलेब के टॉप तक इसमें सिर्फ एक बाइंडर से इसको एरेंज किया गया है इसके जब क्रेस बेरियर का प्लेट लगेगा उसमें इसकी में जो डिस्टिबूशन लगा करके कास्टिंग होगा 200 mm इसका जो सेंटर सेंटर स्पेसिंग है उसके बाद से इसमें फ्रिक्षन सलेब का रिन्फोर्स्मन प्रभाइड किया गया है उसको मैं आपको दिखा रहा हूं जैसा कि ड्रोइंग में दिया हुआ है आप देख सकते हैं यह इसमें जो एल है बोटम में बोटम के तरफ ज जा रहा है यहां इस एंड से और लास्ट एंड तक पंद्रहसों कि सातर है और इसका जो टॉप इंफोर्समेंट है जो कि इसके एंड फेस में आकर के एंड हो रहा है हंच के जो कि यह इंफोर्समेंट दिया है यह है 1640 कि एंड से उसके बाद से इसमें जो टॉप और बोटम यह दोस्तों बाइंडर है जिसका एक सेंटर टू संटर स्पेसिंग है 200 है तो यह पूरा रिंफोर्समेंट मात्र चार बार मार्क में कम्प्लिट हो गया है यह बहुत ही इजी है आरीवाल के कोपिंग बीम के उपर इनर साइड और आउटर साइड दोनों तरफ और टॉप में भी 25 mm थिकनेस का यह थर्मो कोल दिया गया है थर्मो को जोइंट करने के लिए ब्राउन टेप से इसको पूरा सेट अप किया गया है जिससे की एक दूसरे से बंदे रहे एक बार में इसका कास्टिंग 25 मिटर किया जा रहा है साइट पे 25 मिटर का पैनल बना है जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें क्रेस बेरियर का जो टॉप फेस है एकदम दोस्तों लेबल में होना चाहिए जैसा कि आप देख सकते हैं इस वीडियो में एक पैनल 25 मिटर का कास्टिंग किया गया है दोस्तों अब मैं आरी वाल के आउटर साइड में जो शट्रिंग प्लेट लगाया गया है उसका डिटेल दिखा रहा है इसको कैसे प्लेसिंग किया गया है सबसे पहले इसमें एक यू बार बना जाता है जैसा कि आप देख सकते हैं इसमें इसको आरी वाल का जो कोपिंग बीम है इसमें इसे फिक्स कर दिया जाता है फिक्स करने के बाद इसमें जो प्लेդहे डेरिज सो म tark m का कास्टिंग भीस दिया हुआ है दोसे एमेंम का बनाया हुआ है आंज आजया हूली इसमें जहो भेर्टिकल प्लेट आये गा इस होल के साथ मैच हो जायेगा इसमें आउटर साइट से एंगल लगा है ये प्लेट 200 का बनाया गया है जिसमें बाहर से एंगल लगाया गया है और ये टॉप प्लेट आकर केस में कनेक्ट हो जाएगा जो विथ मिलेगा 150 mm का तो तरह से ये बीना सपोर्ट का इस आप इसको साइट पे प्लेसिंग कर सकते है अगर ये दोस्तों विडियो अच्छा लगे तो लाइक शेर अन सब्सक्राइब करें धन्यबाद